कितना इस पश्ट होता आगे बढ़ते जाने का मतलब, अगर दसों दिशाएं हमारे सामने होती, हमारे चारों और नहीं। कितना आसान होता चलते चले जाना, यदि केवल हम चलते होते, बाखी सब रुका होता। मैंने अकसर इस हूल चलूल दुनिया को, दस सिरों से सोचने और बीस हाथों से पाने की कोशिस में, अपने लिए बेहत मुश्किल बना लिया है। शुरू शुरू में सब यही चाहते हैं, कि सब कुछ शुरू से शुरू हो। लेकिन अंत तक पहुचते पहुचते हिम्मत हार जाते हैं। हमें कोई दिलचस्पी नहीं रहती, कि वह सब कैसे समाप्त होता है, जो इतनी धून धाम से शुरू हुआ था, हमारे चाहने पर। दुर्गम वनो और उंचे परवतों को जीतते हुए। जब तुम अंतिम मूचाई को भी जीत लोगे। जब तुम्हें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बचाब। तुम में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है। जब तुम अपने मस्तक पर बर्फ का पहला तुफान जेलोगे और कापोगे नहीं। तब तुम पाओगे कि कोई फर्क नहीं। सब कुछ जीत लेने में और अंत तक हिम्मत न हारने में। कर तुम में जीता है। कर दिने में कि अपने में जीता है। ढोड़े सकतर है। में पर प्रों में जीता है। झाल झाल